कभी कभी तो यकीन ही नहीं होता। हम लोग तो बिल्कुल आस छोड़ चुके थे। शराब की वजह से हमारी ज़िंदगी और हमारा घर बिल्कुल नर्क बन चुका था। दिन भर में इतनी ज़्यादा शराब पीने लगे थे जिसकी वजह से इनको खुद का ही होश नहीं रहता था।
सुबह उठते ही सिगरेट और शराब की तलब इतनी ज़्यादा लगने लग गई थी कि उसके बिना रहा ही नहीं जाता था।
नशे की वजह से अपने काम पर भी ध्यान नहीं देते थे। घर का पूरा माहौल ख़राब हो चुका था। वो तो शुक्र है कि समय रहते ही इनके नशे की लत छूट गई, वरना मैं तो उम्मीद ही खोए बैठी थी। लेकिन इस आयुर्वेदिक दवा एडिक्शन किलर ने असंभव को संभव कर दिखाया। ये दवा देते वक्त मैंने तय कर लिया था, मैं इसका पूरा कोर्स करूँगी और इन्हें रोज़ खाने में मिला कर दूँगी। अब देख लीजिए, मेरा विश्वास और दवा का असर दोनों काम कर गया।
तीन चार महीने हो गए मुझे सिगरेट और शराब को हाथ नहीं लगाया मैंने। <laughs> पता नहीं कौन सी दवाई देने लग गई है मुझे।
जिसे भी नशे की लत छुड़वानी हो, आज से ही ये आयुर्वेदिक दवा एडिक्शन किलर देना शुरू कर दे।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर योगेंद्र बोला और आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। नशे की लत चाहे शराब की हो या फिर बीड़ी, गुटखा, सिगरेट की, एक बार लग जाए तो उससे छुटकारा पाना बेहद मुश्किल हो जाता है। इसलिए ही मैंने बहुत बार नशे से छुटकारा पाने के लिए आयुर्वेदिक दवा एडिक्शन किलर के बारे में जानकारी दी है। नशे की लत में पड़ा इंसान उसमें इस हद तक डूब जाता है कि उसे ना कोई चीज़ दिखती है ना और कोई चीज़ सुनाई देती है। और अगर कोई इसे छोड़ना भी चाहे नशे को तो छोड़ने में सफल नहीं हो पाता। अगर छोड़ देता है तो कुछ महीने पश्चात वो फिर से नशा करने लग जाता है। नशा न छोड़ पाने के कई सारे वजह होते हैं, जैसे कि कई लोग बहुत सारे मेंटल और फिजिकल चेंजेस महसूस करते हैं, जिनको हम विड्रॉल सिम्टम्स भी बोलते हैं। यानी खूब तेज़ सिर दर्द होना, नींद नहीं आना, घबराहट होना, चिड़चिड़ा होना हो जाना, इरिटेबल फील होना, इसलिए भी ये नशा छोड़ना इतना आसान नहीं होता। कुछ लोग मेंटली डिपेंडेंट हो जाते हैं, उनकी ये मानसिकता बनती है कि अगर हम शराब पी लेंगे तो मुश्किल से मुश्किल काम कर पाएंगे, गाड़ी चला पाएंगे, कुछ बोल पाएंगे, एकदम मेंटली डिपेंडेंट हो जाते हैं शराब पर। ऐसे लोग बहुत सारी दवाइयाँ लेते हैं परंतु नशे की लत से छुटकारा पा नहीं पाते। दोस्तों, आयुर्वेदा हमारे भारत की 5000 साल पुरानी साइंस है जिसके अंदर बड़ी से बड़ी बीमारी का भी इलाज है। आयुर्वेद में यह कहा गया है, स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम, यानी जो स्वस्थ है उसके स्वास्थ्य की रक्षा करो और जो विकार है यानी कोई जो बीमारी है उसका ट्रीटमेंट करो। ऐसी बहुत सारी गुणकारी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां हैं जो कि नशे करने वाले व्यक्ति को छुटकारा दिला सकती है, जैसे कि पुनर्नवा, अर्जुन, अश्वगंधा, आंवला, गिलोय, विदारी, ऐसी बहुत सारी चमत्कारी जड़ी बूटियां हैं जिनको सही मात्रा में लेने से, यानी कि एडिक्शन किलर ये दवा नशे की लत से छुटकारा पाने में बेहद कामयाब होती है। आपको सिर्फ इसकी कुछ बूंदे, 10-15 बूंदे सुबह शाम उस व्यक्ति को किसी चीज़ में मिलाकर या जूस में मिलाकर देना है, जिसके बाद चेंजेस देख सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारे पास लेडीज़ फ़ोन करके बताती हैं कि कैसे उनके हस्बैंड की शराब की लत जो कई वर्षों से थी वो छूट गई। नशा करने वाला व्यक्ति जब एडिक्शन किलर ये दवा लेना शुरू करता है तो उसके शरीर के अंदर डिटॉक्सिफिकेशन का प्रोसेस शुरू हो जाता है। उसके अंदर जो उसका ब्लड है वो साफ़ होने लग जाता है। ब्लड प्यूरिफिकेशन का प्रोसेस शुरू होता है, खून साफ भी होता है और खून बढ़ता भी है। उसको अच्छी भूख लगती है, अच्छी नींद आती है और धीरे-धीरे शराब की लत से वो दूर होता है। लेकिन ये सारे रिजल्ट्स देखने के लिए इस दवा को आप कम से कम तीन महीने पूरा कोर्स करें। दोस्तों, ये एडिक्शन किलर पूर्णतया आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बनाया गया है, इसलिए बिल्कुल सेफ है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं देखने मिलते। एडिक्शन किलर की मदद से हम हमारे समाज में, हमारे परिवार में जो भी व्यक्ति नशा करता हो, आपका कोई दोस्त हो, आपके कोई फैमिली से रिलेटेड हो, आप उसकी मदद कर सकते हैं।
वो टाइम मेरे लिए निकालना बहुत मुश्किल था जब मुझे पता चला कि मेरे पति को नशे की लत लग गई है। शादी को दो ही साल हुए थे और ज़िंदगी में सारी खुशियाँ ख़त्म हो चुकी थी। मेरे पति नशे की लत में इतना चीखते थे, इतना चिल्लाते थे, घर की सारी चीज़ों को ऐसे फेंकते थे ना कि बहुत डर लगता था। तभी मैंने धीरे धीरे नेट पे सर्च करना शुरू किया था कि कैसे नशे की लत को दूर किया जाए। तभी आयुर्वेदिक मेडिसिन एडिक्शन किलर के बारे में पता चला, उसके रिव्यूज़ पढ़े और तुरंत एडिक्शन किलर को ऑर्डर किया और धीरे धीरे अपने पति को खाने में मिला के देना शुरू कर दिया। और वो कब नशे की आदत से दूर होते चले गए उन्हें खुद भी पता नहीं चला। और मैं तो इतना खुश थी कि मेरा घर नशे की आग में जलने से, बर्बाद होने से बच गया। और आज मेरे पति इतने हेल्दी हैं, इतने फिट हैं और नशे से तो इतना दूर हैं कि अब उसका नाम भी नहीं लेते। सच में एडिक्शन किलर की मदद से आप भी अपने घर को नशे की आग में जलने से बचा सकते।
मैं नहीं जानता था कि शराब की नशे की लत में मैं इतना डूब जाऊंगा कि मेरा घर, नौकरी, सेहत सब खो जाएगा। शराब की लत को पूरा करने के लिए मैं अपने घर में चोरी करने लगा, मगर मेरी पत्नी ने मेरा साथ नहीं छोड़ा। लेकिन आज मैं आपसे ये कहूँ कि शराब की लत को मैं हमेशा के लिए ही छोड़ चुका हूँ, तो ये झूठ नहीं होगा। एक दिन डॉक्टर ने मुझे ये तक कह दिया कि शराब के नशे को आपने नहीं छोड़ा तो आपकी जान भी जा सकती है। यही सुनते ही मेरी पत्नी ने एडिक्शन किलर को ऑर्डर कर दिया और वो मेरे खाने में इस दवा को डाल के देने लगी और धीरे धीरे ऐसे नशा मेरे से दूर होता चला गया कि मुझे पता ही नहीं चला। और आज मैंने शराब के नशे को हमेशा के लिए अपने से दूर कर लिया है। एडिक्शन किलर ये बिल्कुल सेफ और नेचुरल है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप भी मेरी तरह इसको अपनी ज़िंदगी में अपनाएं और हमेशा के लिए नशे से मुक्ति पाएं।